दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि MetaMask पर आपका जो B_love Network है इसको कैसे इंपोर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए तो सबसे पहले आपको BFIC network को ऐड करना होगा MetaMask पर, ठीक है। तो BFIC network को ऐड करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आप अपने MetaMask को ओपन करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आप नेटवर्क पर जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने देखने को मिलेगा इथेरियम नेटवर्क, यहाँ पर और भी बहुत सारे नेटवर्क आपको देखने को मिलेगा। तो BFIC network को ऐड करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऐड ए नेटवर्क, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कस्टम नेटवर्क, ठीक है। तो यहाँ पर आप कस्टम नेटवर्क पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर आपको नेटवर्क नेम, RPC, URL, यहाँ पर चेन आईडी, तो जैसे कि इसको मैं फिल कर देता हूँ और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि कहाँ पर आपको क्या डालना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पर यहाँ पर मैंने सब कुछ फिल कर लिया और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी तरह का आपको डालना है, ठीक है। और यहाँ पर नेटवर्क ऐड करने पर आपको क्या-क्या डालना है ये सब कुछ आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करता हूँ और यहाँ पर मैं ऐड पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर आपको गोट इट पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों BFIC network जो यहाँ पर ये ऐड हो चुका है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर मैं वॉलेट पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर दोस्तों आप देख पर यहाँ पर BFIC network जो ये ऐड हो चुका है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपका जो B_love Network का प्राइवेट की है उस प्राइवेट की को यहाँ पर आपको कॉपी करके लेके आना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं प्राइवेट की को कॉपी करके लेके आता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने प्राइवेट की को कॉपी कर लिया। उसके बाद में यहाँ पर आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आपको account के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड वाला एक ऑप्शन मिल रहा है इनपुट एन account, ठीक है। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपका जो B_love Network का प्राइवेट की है इस प्राइवेट की को यहाँ पर आपको इंटर करना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मैं प्राइवेट की को यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैंने प्राइवेट की डाल दिया। उसके बाद में यहाँ पर आप इनपुट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पर यहाँ पर मेरा जो प्राइवेट की है यहाँ पर ये सक्सेसफुली इंपुट हो चुका है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों मेरा जो B_love Network account है यहाँ पर ये इंपुट हो चुका है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आप दोबारा इंपुट टोकन पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर BLB का जो कॉन्टैक्ट एड्रेस है इस कॉन्टैक्ट एड्रेस को आप यहाँ पर पेस्ट करेंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली BLB आ जाएगा। यहाँ पर नीचे 6 आ जाएगा। आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है और फिर यहाँ पर आपको इंपुट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपकी B_love Network पर आपका जितना BLB है यहाँ पर ये शो होगा और यहाँ पर आपकी B_love Network पर आपका कितना BFIC है यहाँ पर शो होगा, ठीक है। तो यहाँ से आप B_love Network का जो आपका आईडी है इस आईडी को यहाँ पर आप कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ से आप BLB को ट्रांसफर कर सकते हैं, इंस्टेंट आपका BLB transfer हो जाएगा। यहाँ से अगर आप चाहे तो BFIC को यहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं, रिसीव कर सकती हैं और यहाँ से आप BLB को भी ट्रांसफ़र कर सकती है, रिसीव कर सकती है, ठीक है। यहाँ पर बहुत फास्ट काम होता है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से बहुत ही आसानी से MetaMask पर B_love Network को इंपोर्ट कर सकते हैं।